हम हमेशा से ये बात कहते आए हैं, पर अब उन्होंने वही चीज करोड़ों डॉलर की रिसर्च करके पता लगाई है। और मैंने सैकड़ों हजारों लोग देखे हैं जो सेहतमंद हो जाते हैं। अगर कोई चीज मेरी प्लेट पर आती है तो उसे महसूस करके मैं जान जाता हूं कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। आप आज कुछ खाइए और देखिए, ये देखना सीखिए कि वो खाना खाकर आपका शरीर कितना चुस्त महसूस करता है। एक सीधी सी चीज जिसके पीछे दुनिया पड़ी है, अगर आप हमारे आश्रम में आएं तो लोग शारीरिक रूप से बहुत सक्रिय हैं। वे बस सुबह दस बजे खाते हैं और फिर शाम को सात बजे, बस दो बार भोजन। मुझे कितने डॉक्टर कह चुके हैं कि वे कुपोषण से मर जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आप ये कीजिए, वो कीजिए। ज्यादातर दिनों में मैं सिर्फ एक बार ही खाता हूं, बस एक बार भरपूर खाता हूं, इतना ही। डॉक्टर मुझे कह रहे हैं, नहीं sadhguru, आप इतनी यात्राएं करते हैं, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आपको चार घंटे में कम से कम एक बार खाना खाना चाहिए, कुछ तो खाना चाहिए। मैंने कहा, मुझे अकेला छोड़ दीजिए, मैं ठीक हूं।
But now, big university comes out called intermittent.
पर अब अमेरिका की एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी कह रही है, रुक रुक कर उपवास कीजिए। ये कोई बकवास नहीं है, अच्छी चीज है।
It's not nonsense, it's good.
लेकिन उन्होंने ऐसी चीज फिर से खोजी है जो हम हमेशा जानते थे।
They rediscovered something forever. Now everyone is saying there is a gap.
अब हर कोई कह रहा है सोलह घंटे का अंतराल होना चाहिए, फिर सभी बीमारियां ठीक हो जाएंगी।
All your ailments will go away. What the hell were we saying all these thousands of years?
हम इतने हजारों साल से क्या कह रहे थे?
The simple thing is, there are many, many aspects to this, psychological, physiological.
सीधी बात यह है, इसके कई पहलू हैं, मानसिक, शारीरिक।
But now cancer is on the rise in the world.
लेकिन अब दुनिया में कैंसर बढ़ रहा है।
A cancer cell is like a criminal in society.
कैंसर की कोशिका समाज में एक अपराधी की तरह है, हम सबके शरीर में होती है, लेकिन उनकी संख्या जितनी होनी चाहिए अगर उससे बढ़ जाए या सब साथ मिलकर एक जगह जमा हो जाएं, तो वे अपराधियों के गिरोह जैसी बन जाएंगी।
All of us have it in our bodies. Only if they become, their concentration becomes more than what they should be, or they gang up and loc- locate themselves in one place, they become like organized crime. There are pickpockets in Kochi, I'm sure.
कोच्चि में भी जेब कतरे होंगे, मुझे यकीन है।
Hello? They're small-time criminals, individually operating, operating in twos and threes, and don't take them very seriously.
वे छोटे मोटे अपराधी हैं, जब अकेले या दो तीन मिलकर काम करते हैं तो हम उन्हें गंभीरता से नहीं लेते, हम उन पर ध्यान नहीं देंगे क्योंकि छुटपुट चीजें होंगी।
Happens. But suppose all hundred of them got organized into your organized crime, now we will crack down
पर मान लीजिए ऐसे सौ लोग संगठित होकर अपराध करने लगें तो हम उन पर टूट पड़ेंगे, क्योंकि हम जानते हैं अब वे समाज के लिए खतरा हैं।
because we know now it becomes a threat to the society.
कैंसर की कोशिकाएं भी इसी तरह हैं, अपराधी जो यहां वहां घूमकर कुछ नुकसान पहुंचा रहे हैं।
Similarly, cancerous cells are like this. Criminals, they're prowling around, some damage. Their only problem right now, they're generally eating about eight to twelve times more
फिलहाल उनकी यही समस्या है कि वे बाकी कोशिकाओं के मुकाबले आठ से दस गुना ज्यादा खाती हैं।
what the other cells are eating.
तो अगर आप दो भोजन के बीच में पर्याप्त अंतराल देते हैं तो उनमें से ज्यादातर मर जाएँगी, क्योंकि वे जी नहीं पाएँगी।
So if you just give sufficient break between one meal and the other, most of them will die because they cannot survive.
हम हमेशा इसकी बात करते रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने वही चीज करोड़ों डॉलर की रिसर्च करके पता लगाई है।
This is forever. Discovered it.
And
मैंने हजारों लोग देखे हैं जो सिर्फ इसलिए स्वस्थ हो गए क्योंकि वे
Hundreds and thousands become healthy and well.
हर समय ठूंसते नहीं रहते जब पेट पहले से ही भरा हुआ हो।
They're not fueling up all the tank is spilling.
योग केंद्र में लोग हमेशा शारीरिक रूप से सक्रिय रहते हैं,
All active.
तो दोपहर साढ़े तीन चार बजे तक हर कोई बहुत भूखा हो जाता है, उन्हें बहुत भूख लगी होती है।
Thirty, four o'clock, be hungry.
लेकिन हम उसके साथ जीना सीख लेते हैं, क्योंकि खाली पेट होना और भूखा होना दो अलग चीजें हैं।
Because
भूख का मतलब है आपकी ऊर्जा गिरने लगी है, पर खाली पेट होना अच्छा है।
hunger means but empty stomach. In the yogic sciences today, modern science also
योग विज्ञान में आज आधुनिक विज्ञान भी सहमत है, लेकिन जो चीज हम अपने अनुभव से जानते हैं वहां तक पहुँचने के लिए आप लाखों डॉलर लगा देंगे, क्योंकि रिसर्च का मतलब यही है, कई लाख डॉलर खर्च कर देना।
but what we know by our billion dollars, because how many that's how it is.
ये ऐसा ही है।
your body and your brain works at its best only when your stomach is empty.
पेट खाली होने पर भी आपका शरीर और आपका दिमाग सबसे अच्छे से काम करते हैं।
So we always make we eat in such a way, how much ever we our stomach always within two.
तो हम हमेशा से ये पक्का करते हैं कि हम इस तरह से खाएँ, हम कितना खाएँ कि खाना खाने के दो से ढाई घंटे के बाद हमेशा हमारा पेट खाली हो जाए।
So we go to bed hungry always.
तो हम हमेशा खाली पेट सोने जाते हैं।
They cannot sleep. They can sleep.
लोगों को लगता है नींद नहीं आएगी, वे सो सकते हैं।
For twenty-five years on an average, two and a half.
औसतन 25 सालों में औसतन मैं बस ढाई से तीन घंटे ही सोया हूँ।
These days I'm getting
इन चीजों से थोड़ा आलसी होता जा रहा हूँ और साढ़े तीन से चार घंटे सो रहा हूँ।
sleeping half hours, in spite of the travel that I have.
लेकिन मैं बहुत ज्यादा यात्राएँ करता हूँ।
When I say travel, if my level of travel in the next few days, you'll fall off the
जब मैं ज्यादा यात्रा कहता हूँ, अगर मैं अगले कुछ दिनों की यात्राओं के बारे में आपको बताऊँ तो आप कुर्सी से गिर जाएँगे। हाँ, मैं आपको बताऊँ क्या?
No.
नहीं, जरूरी नहीं है, क्योंकि अगले दस दिनों में मैं पाँच अलग-अलग देशों में जाऊँगा।
Ten days, I'm in five
वहाँ पता नहीं कितने कार्यक्रम होंगे, हर तरह के कार्यक्रम।
doing I don't know how many events, all kinds of events. So, you're able
तो आप इस तरह सिर्फ इसलिए काम कर पाते हैं क्योंकि आप जरूरत से ज्यादा नहीं खाते। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। सभी दो बार खाते हैं। मैं आमतौर पर एक बार ही खाता हूँ, शाम साढ़े चार पाँच बजे, क्योंकि मुझे प्लेट के सामने बैठकर ये सोचना पसंद नहीं कि कितना खाऊं।
I generally four thirty, because I don't like worry about how much to eat. I like to eat well.
मैं भरपूर खाना पसंद करता हूँ। तो शाम को साढ़े चार पाँच बजे अगर मैं भोजन करता हूँ तो फिर मैं अगले दिन ही खाता हूँ।
Four thirty-five in the evening, if I eat a meal,
क्या ये काफी है?
is this enough?
क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? हेलो? क्योंकि शरीर में जो भी सुधार और शुद्धिकरण होना है उसके लिए पेट खाली होना चाहिए।
That needs your stomach empty,
ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, वरना कोशिकाओं के स्तर पर शुद्धिकरण नहीं होगा।
otherwise will not happen.
आपके अंदर चीजें जमा होती जाएँगी, फिर आपको हर तरह की समस्याएँ होंगी।
Problem.
जब आप भोजन को छूते नहीं हैं तो आप नहीं जानते कि वो क्या है। अगर भोजन छूने लायक नहीं है तो मैं नहीं जानता कि वो खाने लायक कैसे होगा।
तो हमें अपनी माँ की बात नहीं माननी चाहिए थी और हमें अपनी उंगलियों से खाना चाहिए, क्योंकि भोजन को छूकर हम उसके संपर्क में रहते हैं।
आप, आपके हाथों की सफ़ाई पूरी तरह से आपके हाथों में है। फोर्क की सफ़ाई पूरी तरह से आपके हाथों में नहीं है।
ये सच है।
और इन हाथों का इस्तेमाल सिर्फ़ आप करते हैं, कोई और नहीं। तो आपको पता है कि ये अभी कितने साफ़ या गंदे हैं। जबकि आप नहीं जानते कि फोर्क को किसने इस्तेमाल किया है, कैसे इस्तेमाल किया है और किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया है। उन्हें बस टिश्यू से साफ़ करके आपको दे देना है और वो काफ़ी साफ़ लगता है। सबसे बढ़कर आप भोजन को महसूस नहीं कर पाते। हमें पहली चीज़ ये सिखाई गई थी कि जब भोजन सामने आए तो उस पर कुछ पल के लिए अपने हाथ रखो। बस महसूस करो कि भोजन कैसा है। अगर मेरी प्लेट पर कुछ आता है तो उसे महसूस करके मैं जान जाता हूँ कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना। जो मुझे नहीं खाना उसे मैं चख कर खारिज नहीं करता, मैं बस उसे नहीं खाता, क्योंकि मेरे हाथ पहला स्तर है। वे उस मायने में नहीं चखते जैसे जीभ चखती है, पर वे भोजन को जान लेते हैं। भोजन को जानना पहली चीज़ है। किसी इंसान को जानने के लिए आप उससे जाकर हाथ मिलाते हैं।
I'm
मैं आमतौर पर इससे बचता हूँ, लेकिन
ये अच्छी रणनीति है।
लेकिन जो भोजन आपका हिस्सा बनने वाला है, सबसे पहली चीज़ आपके हाथ हैं। अगर उसे आप नहीं भी छूते हैं तो बस वहाँ सचेतन होकर होने से साफ़ पता चल जाएगा कि भोजन आपके अंदर कैसा बर्ताव करेगा। ये भोजन इस दिन आपके अंदर जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि हर दिन आपका शरीर वही नहीं होता। हर दिन, हर पल ये अलग होता है। अगर आप भोजन को महसूस करें तो आप जान जाएँगे कि आज इस भोजन को आपके अंदर जाना चाहिए या नहीं। अगर इतनी जागरूकता आ जाती है तो हमें लोगों को ये बताने की ज़रूरत नहीं होगी कि उन्हें क्या खाना चाहिए। हर बार के भोजन के लिए उन्हें तय करना चाहिए कि उन्हें उसमें क्या खाना चाहिए। इसके लिए एक ही नुस्खा नहीं हो सकता कि यही आपको जीवन भर खाना है। ऐसे में आप फंस जाएँगे कि मैं सिर्फ़ यही खा सकता हूँ। अपने भोजन को चुनना और खाना, ये दोनों चीज़ें सचेतन होकर कीजिए। आप क्या खाते हैं, उतना ही महत्वपूर्ण है कि आप कैसे खाते हैं। जब मैं कहता हूँ कि आप कैसे खाते हैं तो ये सभी जीवित चीज़ें हैं। उनमें से हर एक का अपना जीवन था, चाहे वो सब्ज़ी हो, जानवर हो या पौधा हो, हर किसी का अपना जीवन था। अब आप उसे एक तरीके से भोजन बना दे रहे हैं।
Food out of it, you must consume it with Utmost gratitude. If you…
तो आपको उसे चरम कृतज्ञता के साथ खाना चाहिए।
Gratitude and reverence
अगर आप अपने भोजन के प्रति एक खास कृतज्ञता और आदर की भावना रखकर खाएँगे, जब मैं आदर कहता हूँ तो यह आपको अजीब लग सकता है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
may feel like too much for you. Let's say we room
मान लीजिए हम आपको एक कमरे में बंद कर दें और आपके पास पाँच दिन खाने को कुछ न हो।
for five days, God appears in front of you.
अगर आपके सामने भगवान आ जाएँ तो आप क्या मांगेंगे? खाना?
So that's how you must understand
तो ये इतना ही महत्वपूर्ण है। आपको समझना चाहिए कि आपकी थाली में भोजन बस कोई पदार्थ नहीं है, ये कोई सामान नहीं है, ये जीवन है।
substance. It is it is not a commodity,
ये आपके लिए जीवन निर्माण का पदार्थ है, तो आपको इससे वैसा बर्ताव करना चाहिए।
it is the life-making material for you. So you must
अभी जब ये थाली में है या बाहर कहीं है तो इसकी कोई कीमत नहीं है, लेकिन जिस पल आप इसे खाते हैं तब ये आपका खून और मांस बन जाता है।
right now, when it's on the plate, when it's out there, no value. The moment you consume it and it becomes your flesh and blood, now suddenly it's value.
अब अचानक ये बेशकीमती हो जाता है।
Why do we live like this?
हम ऐसे क्यों नहीं जीते हैं?
Very
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जब ये आपकी थाली में आए तो आप इसे अपने एक हिस्से की तरह देखें।
itself, yourself.
बहुत आदर के साथ आपको इसे खाना चाहिए।
Just
अगर आप बस अपने खाने का तरीका बदल दें तो भोजन आपके अंदर बहुत अलग तरह से बर्ताव करेगा।
doing that, is what consciousness.
चेतना का यही मतलब है।
If people say your consciousness has no impact on your life, only chemical structures have impact, I'm very because that's not
अगर लोग कहते हैं आपकी चेतना का आपके जीवन पर कोई असर नहीं होगा, सिर्फ रासायनिक संरचनाओं का असर होता है, तो मुझे उनके लिए दुख होता है, क्योंकि जीवन ऐसे काम नहीं करता। मानव चेतना का हमारे संपर्क में आने वाली हर चीज पर गहरा असर होता है, खासकर भोजन पर।
around everything that we touch, food that we are making, another life part of ourselves.
हम एक दूसरे जीवन को अपना हिस्सा बना रहे हैं। जब हम ऐसा काम करते हैं तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम उसके साथ बहुत कृतज्ञता और आदर का बर्ताव करें।
It's very, very
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अच्छी आदत और बुरी आदत जैसा कुछ नहीं होता।
Habit means you are functioning unconsciously.
आदत का मतलब है आप अचेतन होकर काम कर रहे हैं।
Functioning unconsciously,
अगर आप अचेतन होकर काम करते हैं तो ये खराब चीज है, क्योंकि इंसान होने के पूरे मायने यही हैं कि हम सचेतन होकर काम करने में सक्षम हैं।
the whole thing about that is the beauty of being human, that we can do everything consciously.
इंसान होने की यही खूबसूरती है कि हम हर चीज चेतनापूर्वक कर सकते हैं।
What an animal does unconsciously, we can do the same We can eat unconsciously consciously.
एक जानवर जो चीज अचेतन होकर करता है, वही चीज हम पूरी चेतना में कर सकते हैं। हम अचेतन होकर खा सकते हैं या हम सचेतन होकर खा सकते हैं।
We can breathe unconsciously or we can breathe consciously.
हम अचेतन होकर सांस ले सकते हैं या हम सचेतन होकर सांस ले सकते हैं।
Everything we can do it consciously.
जो भी चीज हम कर सकते हैं उसे हम सचेतन होकर भी कर सकते हैं।
Moment we do something consciously, suddenly that human being looks very refined and just because walks consciously, doesn't he become
जिस पल हम चेतना में कार्य करते हैं, अचानक वो बहुत परिष्कृत और शानदार दिखने लगते हैं। जब कोई चेतनापूर्वक चलता और बोलता है तो क्या वो एक सुंदर इंसान नहीं बन जाता? हाँ या ना? बस इतना ही है। तो ऐसा क्यों है कि हम आदतें बनाने की कोशिश करते हैं जैसे कि वो एक अच्छी चीज हो?
So why is it that we try to develop habits as if there's a good thing?
आदत का मतलब है तय तरीके जहाँ आपको सोचना नहीं होता, आपके सुबह उठते ही सब होने लगता है।
Fixed realities, where you don't have to think. You get up in the morning and it'll happen to you. No, don't try to life.
नहीं, अपने जीवन को ऑटोमेटिक मत बनाइए। ये कुशलता नहीं है, ये मशीनी कुशलता है।
That is not efficiency, that is the efficiency of the machine.
इंसान का काम बुद्धिमानी और चेतना से काम करना है।
Consciously, nobody is expecting like a machine.
कोई उससे मशीन जैसे काम करने की उम्मीद नहीं करता।
तो भोजन की बात करें, भोजन को शरीर के लिए उपयुक्त होना चाहिए, जिसके लिए हम खाते हैं।
So, about stuff,
ये शरीर के लिए है। जो भोजन आप खाते हैं, वो शरीर के निर्माण का पदार्थ है।
what is the
सही भोजन क्या है? दुर्भाग्य से अभी ये ये बिल्कुल गड़बड़ हो गया है।
it's all messed up now.
पारंपरिक रूप से इस देश में हम समझदारी से खाते थे, लेकिन हज़ारों साल से हुए हमलों की वजह से दूसरी तरह की भोजन परंपराएँ आ गई हैं और आज राष्ट्रीय भोजन पिज्जा या पास्ता है।
Other kinds and today is pizza, what is it?
ये क्या है? कौन सा? मैं नहीं जानता। दोनों मुकाबला कर रहे हैं।
So,
तो हम भोजन के बारे में अपनी समझ खो रहे हैं। अब समय आ गया है कि हम सबसे अच्छी चीज़ पहचानें।
most suitable
अगर मैं इसके विस्तार में जाऊँ तो ये लंबी प्रक्रिया हो जाएगी।
process, but
लेकिन आपको भोजन को परखना चाहिए, बस जीभ से नहीं बल्कि शरीर से भी।
not just by the but by the something today and learn to observe
आप आज कुछ खाइए और देखिए, बस ये देखना सीखिए कि वो खाना खाकर आपका शरीर कितना चुस्त और फुर्तीला महसूस करता है।
this food.
अगर शरीर को महसूस होता है कि वो कब्र में जाना चाहता है तो वो भोजन अच्छा नहीं है।
If it feels
अगर वो भोजन खाकर उसे लगता है कि जीवन जीना चाहिए, कॉफी को छोड़कर, क्योंकि वो उत्तेजक है।
stimulant. If you eat
अगर खाना खाकर शरीर चुस्त और जीवंत महसूस करता है तो इसका मतलब है वो भोजन अच्छा है, शरीर उसे पसंद कर रहा है। अगर आप कुछ खाते हैं और शरीर में सुस्ती महसूस होती है तो उसका मतलब है कि शरीर को भोजन पसंद नहीं है, उसको उससे परेशानी हो रही है, इसलिए सुस्ती महसूस हो रही है। तो बस इस आधार पर, मेरा मतलब है ये एक बहुत ही सीधा और आसान तरीका है।